हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? और आपके अपने यूट्यूब चैनल gk Nice में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में जो कवर करेंगे भारत की संसद से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, खास करके यूपी पुलिस के लिए ये क्वेश्चन है जो संसद से एक आधा क्वेश्चन यूपी पुलिस में लगता है, इसी वीडियो में कवर हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे लगेंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरी वीडियो के नीचे एक रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, प्लीज़ उस पर क्लिक करना और उसके साइड में एक red colour sorry bell icon आएगा, उस पर ज़रूर क्लिक कर लेना मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं भारत की संसद से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पहला है, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा संसद को। जो संसद होती है वही संघीय व्यवस्था व्यवस्थापिका के नाम से जाना जाता है। जी हाँ, एक बात इससे कुछ और रिलेटेड है, जो भारत का संविधान है, जो संसद का उसमें प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 79 में, ठीक है। तो अनुच्छेद 79 में ही संसद है भारत की, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, संसद भवन Parliament हाउस, संसद भवन को Parliament हाउस भी बोल देते हैं, का उद्घाटन कब हुआ था? तो ये 1927 में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है, संसद भवन Parliament का उद्घाटन किसने किया था? तो लॉर्ड इरविन ने किया था और ये पहले ऐसे व्यक्ति थे जो संसद भवन में इन्होंने समय बिताया था, ठीक है, क्योंकि इन्हीं के शासनकाल में बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, भारतीय संसद का निर्माण कैसे होता है? तो भारतीय संसद का जो निर्माण होता है वह तीन तीन अंगों से होता है। नंबर एक राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा के द्वारा, इन तीनों के द्वारा ही भारतीय संसद का निर्माण होता है। नेक्स्ट है, संविधान लागू होने के बाद सर्वप्रथम त्रिशंकु सदन का गठन कब हुआ? तो इसका जो गठन हुआ था 1989 में हुआ था, ठीक है, 1989 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, संसद के कितने सदन होते हैं? यदि संसद के अंगों की बात की जाए तो तीन अंग होते हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। और यहाँ पे पूछा गया है कितने सदन होते हैं। अगर सदन की बात की जाए तो दो सदन होते हैं, नंबर एक राज्यसभा और नंबर दो लोकसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद का निम्न सदन कौन सा होता है? तो संसद का जो निम्न सदन है या निचला सदन है वह लोकसभा होता है, ठीक है। निम्न की जगह निचला सदन भी आ जाता है या फिर अस्थायी सदन भी बोल दिया जाता है इसको, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, संसद का उच्च सदन किसे कहा जाता है? तो राज्यसभा को कहा जाता है संसद का उच्च सदन, या फिर इसको स्थायी सदन भी बोल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद का स्थायी सदन कौन सा है? तो संसद का जो स्थायी सदन है वो राज्यसभा है, क्योंकि इसको विघटित नहीं किया जाता, नहीं किया जा सकता है, ना इसका विघटन किया जा सकता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा कहा जाता है? तो लोकसभा को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संसद का तीसरा अंग कौन सा है? अभी मैंने बात की थी कि भारतीय संसद के तीन अंग होते हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। तो तीसरा अंग जो हो जाएगा वो राष्ट्रपति हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थायी सदन, सॉरी, अस्थायी संसद भारत में कब तक रही? तो सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक रही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद को आ, को कौन भंग कर सकता है? तो भारतीय संसद को राष्ट्रपति भंग कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौदह, संसद के दोनों सदनों का सत्रवासन कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं संसद के दोनों सत, सदनों का सत्रवासन। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, संसदीय प्रणाली को कौन सी प्रथा भारत की देन है? तो संसदीय प्रणाली की जो प्रथा है वह शून्यकाल है, ठीक है, जो भारत की देन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सोलह, संसद की कार्यवाही में प्रथम विषय कौन सा होता है? तो जब संसद की बैठक बैठती है तो उसमें जो सबसे पहला विषय होता है वो प्रश्न काल का होता है, जिसमें प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांसदों के वेतन का निर्माण कौन करता है? तो सांसदों को जो वेतन दिया जाता है वह संसद के द्वारा ही दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, संसद के दो क्रमिक अधिवेशनों के मध्य कितना समांतराल होना चाहिए? तो छः माह का होना चाहिए, ठीक है। जो अधिवेशन होते हैं उनके अंतराल में दो, वो सॉरी, छः माह का अंतर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संसद की संप्रभुता किसमें पर, किससे प्रतिबंधित है? तो वह न्याय समीक्षा से है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बीस, भारतीय संसद की दोनों संयुक्त बैठक किस संबंध में होती है? तो भारतीय संसद के जो दोनों संयुक्त बैठकों की जो संबंध होती है वो साधारण विधायक में होती है, ठीक है। नेक्स्ट है, साधारण विधायक से संबंधित गतिरोध को दूर करने के लिए सांसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? तो राष्ट्रपति बुलाता है, ठीक है। दोनों सदन यानी कि राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक जो होती है उसको राष्ट्रपति बुलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस है, स्वतंत्र भारत में अब तक कितनी बार संयुक्त अधिवेशन हो चुके हैं? तो चार बार हो चुके हैं, ठीक है। चार बार संयुक्त अधिवेशन हो चुके हैं भारत में स्वतंत्रता से स्वतंत्रता से अब तक। नेक्स्ट है, एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होनी चाहिए? अभी पीछे क्वेश्चन आया था कि संसद की जो बैठक होती है उनके बीच में समांतराल होना चाहिए छः माह का। तो यहाँ पर एक वर्ष में पूछा गया था, जब छः माह का समतराल समांतराल हो गया है तो एक वर्ष में कितने होंगी? दो बार, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा दो बार।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौबीस है, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? देखिए, संसद के दोनों सदनों की अधिवेशन को बुलाता कौन है? राष्ट्रपति। लेकिन उसकी अध्यक्षता जो करता है वो लोकसभा अध्यक्ष करता है, ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो संघीय सरकार के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संसदीय निधि से धन निर्गमन पर किसका नियंत्रण होता है? तो संसद का होता है, ठीक है। तो दोस्तों लगभग ये 25-26 क्वेश्चन थे। यहाँ से यूपी पुलिस में एक या दो क्वेश्चन बनने की संभावना है। अगर आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे चैनल को सॉरी मेरी वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा।